हेलो एवरीवन, आज मैं फिर से बनाने लगी हूँ एक स्वीट, क्योंकि स्वीट मेरे घर में जब ख़त्म हो जाती है तो मैं झट से दूसरी स्वीट बनाना शुरू करती हूँ और स्वीट इस तरह से बनाती हूँ जो सभी के लिए हेल्दी हो। तो आज मैं बनाने लगी हूँ मूंग दाल की बर्फ़ी। तो मूंग दाल को मैं इस तरह से 1 कप करके ले रही हूँ नाप के। तो इसी कप से मैं लूँगी मूंग दाल और मूंग दाल को हमें 4-5 घंटे के लिए भिगो के रखना है। तो मूंग दाल में सबसे ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है और ऐसे बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हमारे शरीर को काफ़ी फ़ायदा पहुंचाते हैं। तो इस तरह से मैं मूंग दाल को 4-5 घंटे के लिए अच्छे से धुल कर के 2-3 बार भिगो के रख रही हूँ और उसके बाद हम 4-5 घंटे के बाद देखेंगे कि दाल हमारी अच्छे से भीग कर तैयार हुई है कि नहीं। तो 4-5 घंटे के बाद मैंने देखा है हमारी दाल अच्छे से भीग कर तैयार हो गई है। अब हमें क्या करना है कि दाल का जो है पानी निथार लेना है चलनी में डाल के दाल को। तो जब तक पानी हमारा दाल का निथर रहा है तब तक हम जो है इसको इसी तरह से बर्तन के ऊपर छोड़ देते हैं, जिससे कि जो सारा पानी है वो अच्छे से निकल जाए। पानी अच्छे से निकल गया है तो अब मैंने यहाँ पर एक थाली में इस दाल को निकाल लिया है और फिर हमें जो है एक मिक्सी की जार में डाल करके इसको बारीक करके पीसना है। बारीक इतना कि बिना पानी डाले आपको इतना पीसना है जब जितना कि मिक्सी में पीस सके। तो मैं यहाँ पर आपको दिखा रही हूँ कि जो दाल है वो इस तरह से बारीक होके पिस गई है। जैसा आटा होता है ना मोटा मोटा जो हम घर का पीसते हैं, उस तरह से ये दाल पिसकर तैयार हुई है। जो घर की चक्की से हम पीसते हैं ना हाथ वाले से, तो उस तरह से ये मूंग दाल को हमने मिक्सी के जार में डाल करके पीस लिया है। लो फ्लेम पर हमने एक पैन रखा है। पैन में 2 बड़े चम्मच घी डाल करके अब ये पीसी हुई मूंग दाल को हमें भूनना है तब तक जब तक कि इस दाल की भुने हुए की खुशबू ना आने लगे और ये अच्छे से ना भुन जाए, क्योंकि इसमें कच्चेपन की खुशबू आती है अगर आप इसको अच्छे से ना भूनें। तो मैं यहाँ पर लो फ्लेम पर ही भून रही हूँ जिससे कि दाल में जो कच्चापन है वो अच्छे से निकल जाए। हमारी दाल भुनकर हो गई है अच्छे से तैयार। तो अब मैं इसमें मिक्स करने जा रही हूँ 1.5 कप गुड़। और गुड़ में भी बहुत चीज़ें पाई जाती हैं, सबसे ज़्यादा आयरन पाया जाता है। तो इस तरह से मूंग दाल में गुड़ डाल करके अच्छे से मिक्स करके मैं मूंग दाल की बर्फ़ी तैयार करने जा रही हूँ। और जैसे ही मैंने मूंग दाल में गुड़ फोड़ करके डाला है तो गुड़ जो है घुलने में थोड़ा टाइम लगेगा। तो मैं यहाँ पर डाल रही हूँ 1 चम्मच पानी। फ्लेम को लो ही करना है, धीरे धीरे दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते रहना है। और जब आपको लगे कि ये अच्छे से टाइट हो गई है, यानी कि अच्छे से जो है इसका जो पानी है या दाल और गुड़ है अच्छे से मिक्स हो गया है और इकट्ठा होने लगा है, तो तब आप यहाँ पर खोया डाल सकते हैं। मैंने खोया नहीं डाला है, सूखा नारियल कस करके डाला है।
आप इसमें अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट्स, खोया या मिल्क पाउडर डाल सकते हैं। मैंने सिर्फ यहाँ पर मूंग दाल, गुड़ और सूखा नारियल कस के डाला है। तो इस तरह से गुड़ और जो दाल है वो अच्छे से मिक्स होके अच्छे से पक गई और जब ये दोनों चीज़ें पैन में इकट्ठी होने लगे तो फिर हमें फ्लेम को बंद करके एक थाली में घी लगाना है और उसमें हमें इस मिक्सचर को निकाल लेना है और फिर हमें सेट कर लेना है। तो इस तरह से मूंग दाल की बर्फ़ी बहुत ही कम समय में बहुत ही जल्दी ये बन जाती है, हेल्दी है और जब भी आपका मीठा खाने को मन करे तो आप इस रेसिपी को बनाकर तैयार कर सकते हैं। इसको बनाने के लिए सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ती, ये झटपट से बनकर तैयार हो जाती है। तो थोड़ा सा सूखा नारियल मैंने बचा लिया था ऊपर से गार्निश करने के लिए। अच्छे से सेट कर लेना है और आधा घंटे के बाद रेस्ट पर छोड़ देना है। आधे घंटे के बाद देखना है कि आपकी जो ये बर्फ़ी है वो अच्छे से जमकर तैयार हो गई है। अब इसमें आप अपनी पसंद के पीस कट कर सकते हैं। तो आप, मैंने आधे, अब मैंने जो है आधे घंटे के बाद इसको कट कर लिया था तो ये थोड़ी सॉफ्ट थी। जैसे आप इसको रखोगे तो ये टाइट हो जाएगी। तो इस तरह से एक पीस मैंने निकाल लिया है और एक पीस निकालने के बाद मैं इसको तोड़कर दिखा रही हूँ। तो ये इतना सॉफ्ट बना है, जैसे ही ये और ठंडी होगी तो और ज़्यादा सख्त हो जाएगी, मतलब और ज़्यादा ये टाइट हो जाएगी। तो इस तरह से हमारी ये मूंग दाल और गुड़ मिक्स की बर्फ़ी बनकर तैयार। अगर आपको वीडियो पसंद आए।